दोस्तों, चीन में होने वाले एशियन गेम्स के लिए भारत की B टीम का नया कप्तान जारी। तो क्या है खबर की पूरी जानकारी, किस तरीके से चीन में जो एशियन गेम्स होने वाले हैं उसके लिए भारतीय टीम का ऐलान हो चुका है और नए कप्तान का भी नाम सामने आ रहा है। सब कुछ बताएंगे इस वीडियो में। अगर आप भी हैं भारतीय टीम के फैन तो इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों, आईपीएल खत्म होने के बाद भी भारतीय टीम का शेड्यूल काफी ज्यादा बिजी है। एक तरफ हमने डब्ल्यूटीसी का फाइनल खेला, उसके बाद Team India को अभी बचे हुए कुछ मैचेस खेलने हैं वेस्ट इंडीज से, फिर आयरलैंड से। उसी दौरान दोस्तों एशिया कप भी होने वाला है और उसी दौरान वर्ल्ड कप भी होने वाला है। लेकिन बीच में एक और टूर्नामेंट निकल कर आ रहा है, उसका नाम है एशियन गेम्स। एशियन गेम्स चीन के हांगझोउ में तेईस सितंबर से आठ अक्टूबर तक चलेंगे। माना जा रहा है कि Team India एक बार फिर से इसमें शिरकत करने को तैयार है। इससे पहले Team India इस गेम्स में नहीं जाती थी, लेकिन अब Team India का भी इसको लेकर ऐलान हो गया है। और जैसे ही दोस्तों Team India की यानी कि बीसीसीआई ने इस चीज को मंजूरी दी, वैसे जो खिलाड़ी एशियन गेम्स में Team India का हिस्सा ले रहे हैं वो वर्ल्ड कप नहीं खेलेंगे, उनको बीसीसीआई ने एशियन गेम्स के लिए भेज दिया है। और Team India अपनी B टीम चीन में भेजेगी, जिसमें Prithvi Shaw, रिंकू सिंह, तिलक वर्मा जैसे बड़े नाम शामिल होने वाले हैं। लेकिन दोस्तों सबका यह सवाल था कि इसमें कैप्टनसी कौन करेगा, तो Shikhar Dhawan. जी हां दोस्तों, Shikhar Dhawan वैसे तो Team India से बाहर चल रहे हैं, लेकिन जल्द ही उनकी टीम में वापसी होने वाली है। जहां तक खबर ये आ रही है कि Shikhar Dhawan एशियन गेम्स में Team India की कप्तानी करने वाले हैं। एशियन गेम्स जैसा कि हमने बताया कि तेईस सितंबर से आठ अक्टूबर तक चलने वाले हैं, उसमें यहां पर ये Team India को लीड करने वाले हैं। Shikhar Dhawan पहले भी भारत की B टीम का कप्तान बनकर भेजे जा चुके हैं। दो हज़ार इक्कीस में Team India इंग्लैंड दौरे पर गई थी, तो उसी दौरान Team India के बी कप्तान को श्रीलंका भेजा गया था। Shikhar Dhawan को वर्ल्ड कप स्क्वाड की रेस से लगभग बाहर माना जा रहा है, जबकि उनकी जगह पर दोस्तों शुभमन गिल का खेलना पक्का हो चुका है। तो इस फॉर्मेट में वो कमाल नहीं कर पा रहे हैं, इसी वजह से बाहर हैं। और एशियन गेम्स में अगर अपनी कप्तानी से वो कुछ अच्छा करते हैं तो निश्चित तौर पर Team India उनको अपने टीम में जरूर लेना चाहेगी। वैसे आप इस पर क्या राय है, comment करके अपनी राय जरूर दीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।